कल Patiala House Court में जिस तरह से पत्रकारों को और जेएनयू के छात्रों को मारने पीटने की घटना हुई, न्यायालय के अंदर ऐसे समय में जब वहां देश के वित्त मंत्री मौजूद थे अरुण जेटली जी, वकील साहबान जिनके आज फोटोज सामने आए हैं, उनका भारतीय जनता पार्टी से कनेक्शन है। वहां पर भाजपा के विधायक ओपी शर्मा ने जिस तरह खुलेआम गुंडागर्दी करते हुए पत्रकारों को मारा, जिसमें कुछ पत्रकारों को तो बुरी तरीके से पीटा गया। आईबीएन सेवन के अमित पांडे, सोनल मल्होत्रा जो एनडीटीवी से है, और ऐसे बहुत सारे पत्रकार जिनको वहां मारा गया, पीटा गया, उनके साथ अभद्रता की गई। और जेएनयू के एक लड़के को चुना हुआ प्रतिनिधि, भारतीय जनता पार्टी का एमएलए, जो आपराधिक प्रवृत्ति का व्यक्ति है, जिसके ऊपर एक नहीं कई ऐसे मामले पहले से चल रहे हैं। आपको बता दें, ये वही ओपी शर्मा एमएलए है जिसने विधानसभा के अंदर Aam Aadmi Party की महिला विधायक अलका लांबा पे अभद्र टिप्पणी की थी, जो मैं आपके सामने बोल भी नहीं सकता। ये वही विधायक है जिसने महिला विधायक को जब क्षेत्र में नशाखोरी बंद कराने के लिए गई तो बोला स्ट्रेचर पे मार के भेजूंगा। ये वही विधायक है जिसपे विधानसभा का माइक तोड़ने का मामला चल रहा है। और ये वही विधायक है जिसने कल एक छात्र को जब वो हाथ जोड़ के गिड़गिड़ा रहा था, ये कह रहा था कि मुझे छोड़ दो, उस समय दौड़ा दौड़ा के मार रहा था। और ये भी कहा इसने कि अगर मेरे हाथ में बंदूक होती तो मैं गोली मार देता। गोली चलाने वाले लोग कौन होते हैं? हाथ में बंदूक लेकर गोली चलाने वाले, आतंक फैलाने वाले लोग ही तो असली आतंकवादी हैं। यही तो आतंकवादी हैं जो देश में आतंक फैलाना चाहते हैं।
इन लोगों ने देश का माहौल खराब कर रखा है, पत्रकारों को आतंकित कर रहे हैं, छात्रों पर खुलेआम गोलियां चलाने की बात कह रहे हैं। लेकिन बड़े शर्म की बात है कि नरेंद्र मोदी की पुलिस कल से गूंगी और बहरी बन के यहां पे पड़ी हुई है। दिल्ली के पुलिस कमिश्नर बीएस बस्सी के मुंह से जबान नहीं निकल रही है, गले में मेढक अटक गया है, कुछ नहीं बोल पा रहे हैं। हर बात पे वर्दी पहन के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने सबसे पहले आगे आ जाते थे बीएस बस्सी जी। कल से एक इस प्रकार की गुंडागर्दी करने वाला भाजपा का एमएलए खुलेआम घूम रहा है। आज तक बीएस बस्सी और मोदी की पुलिस ने उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की, ये उनको बताना चाहिए। दूसरी बात, ये पूरा मामला जहां से खड़ा हुआ, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से, जेएनयू से, उस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच क्यों नहीं की जा रही है? उस पूरे मामले में जिन लोगों ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, जिन लोगों ने भारत विरोधी नारे लगाए, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई कीजिए। उनके वीडियो जो सामने आए हैं, मुंह पे नकाब पहने हुए हैं, मुंह पे कपड़े बांधे हुए हैं, वो वीडियो देख के आइडेंटिफाई कीजिए, वहां के लोगों से पूछताछ कीजिए कि कौन है वो लोग, किस पार्टी से जुड़े हैं, किस विचारधारा से जुड़े हैं, क्या उनका मकसद था जेएनयू को बदनाम करने के पीछे, क्या वजह थी, ये जानना जरूरी है देश के लिए भी, क्योंकि आज जिस प्रकार से पूरे जेएनयू के बारे में टिप्पणियां की जा रही हैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बारे के द्वारा, वो बहुत ही शर्मनाक है। जेएनयू वो शिक्षण संस्थान है जिन्होंने इस देश को बहुत सारे आईएएस ऑफिसर्स, आईपीएस ऑफिसर्स, बहुत बड़े-बड़े पत्रकार, साहित्यकार, बड़े-बड़े लोग जेएनयू से निकले। जेएनयू वो संस्थान है जहां बीएस बस्सी की पुलिस विभाग में भी बहुत सारे पुलिस के अधिकारी होंगे, अगर उनमें भी जरा सी शर्म है तो अपने शिक्षण संस्थान के अपमान के खिलाफ वो न्याय करें, सच का साथ दें। जेएनयू के बारे में कैलाश विजयवर्गीय से लेकर तमाम नेताओं की टिप्पणी आई। कोई कहता है कैलाश विजयवर्गीय जैसे नेता कहते हैं ऐसे लोगों के जीभ काट लेनी चाहिए।
हरियाणा के मुख्यमंत्री का ओएसडी कहता है ये तवायफों का अड्डा है। इस प्रकार की भाषा बोली जा रही है, ऐसी भाषा, ऐसी टिप्पणी की जा रही है। अरे सारे फुटेज हैं, सारे वीडियो हैं, आप उस वीडियो की जांच क्यों नहीं करते? भारतीय जनता पार्टी के लोग और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोग जो दूसरों को राष्ट्रवाद का प्रमाण पत्र बांटते फिर रहे हैं, पहली बात तो इस देश के अंदर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जिसका आजादी के आंदोलन में कोई इतिहास नहीं है, जिसको मानने वाला कोई भी, जिस विचारधारा को मानने वाला कोई भी व्यक्ति इस देश के लिए शहीद नहीं हुआ, वो आज दूसरों को राष्ट्रवाद का प्रमाण पत्र बांट रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के लोग जिन्होंने अफजल गुरु का नारा लगाने वाले, अफजल गुरु का समर्थन करने वाले, अफजल गुरु की फांसी को नाइंसाफी बताने वाले पीडीपी के साथ मिलकर सरकार बनाई, तो अफजल गुरु की फांसी का विरोध करने वालों के साथ तुम उप मुख्यमंत्री बन सकते हो, मंत्री बन सकते हो, लाल बत्ती में घूम सकते हो। तो आज तुमको देश के सामने माफी मांगते हुए अपने उन मंत्रियों की भी गिरफ्तारी करा, करानी चाहिए जो अफजल गुरु के समर्थन में होने वाली सरकार के साथ खड़े थे। उन पीडीपी के नेताओं के सामने जहां तुम जाके नाक रगड़ते हो, तुम्हारे संघ से जुड़े हुए नेता राम माधव से लेके बड़े-बड़े लोग जहां पीडीपी के नेताओं के सामने जहां जाके नाक रगड़ते हैं, उन नेताओं को भी कहिए कि देश के सामने आके माफी मांगे। वो अफजल गुरु के समर्थकों के साथ खड़े हैं, उनके साथ उन्होंने सरकार बनाई है। तुम राष्ट्रवाद सिखा रहे हो। मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी और संघ के लोगों से, तुम तिरंगे की बात करते हो, देशभक्ति की बात करते हो, पूरे देश में शाखा लगाते हो, लेकिन 90 साल के इतिहास में कभी तुम्हारी शाखा में तिरंगा नहीं फहराया गया। तुमको तिरंगे के प्रति सम्मान नहीं है, तुमको देश के प्रति सम्मान नहीं है। तुम दूसरों को बदनाम करके, उनका गला दबा के, उनको मार के उनकी आवाज को दबाना चाहते हो। चौथा स्तंभ जो इस देश का सच्चाई सामने लाना चाहता है, उसके गले को घोटना चाहते हो, उसकी आवाज को दबाना चाहते हो। तो मेरा ये मानना है कि आज मीडिया को भी अपनी भूमिका तय करनी पड़ेगी। बहुत विनम्रतापूर्वक कहना चाहता हूं, जिस तरह से जेएनयू की पूरी बहस चलाई जा रही है, कन्हैया का 22 मिनट का वीडियो मौजूद है, वो बहुत बड़ा प्रमाण है मीडिया के लिए, जिसमें कन्हैया कहता है इस देश के संविधान पे उंगली उठाने वाले लोगों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जिस पे कन्हैया कहता है हमको इस देश की मिट्टी से प्यार है, जिसमें कन्हैया कहता है मेरी मां 3000 रुपए की नौकरी करती है, जिसमें कन्हैया ये कह रहा है कि मुझे इस देश के लोगों से प्यार है, मिट्टी से प्यार है, 80 प्रतिशत वो आबादी जो गरीब है, पिछड़ी है, शोषित है, वंचित है, उससे प्यार है। वो वीडियो क्यों नहीं दिखाया जा रहा है मीडिया पे? क्यों नहीं दिखाया जा रहा है? बस्सी को क्यों नहीं पूछा जा रहा है बस्सी से सवाल? ये आपको भी तय करना पड़ेगा, क्योंकि आज जैसे कन्हैया को कह दिया गया कि वो देशद्रोही है, कल आपको भी कह दिया जाएगा आपका चैनल देशद्रोही है, कल आपके ऊपर भी झूठे आरोप लगा दिए जाएंगे। क्या कह रहा है ओपी शर्मा? कह रहा है कोर्ट के बाहर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे, भारत विरोधी नारे लग रहे थे। अरे क्या किसी एक मीडिया चैनल के पास ऐसी कोई फुटेज है, इतने कैमरे मौजूद थे कि वहां पाकिस्तान विरोधी या भारत पाकिस्तान जिंदाबाद या भारत विरोधी नारे लग रहे थे? ऐसा कोई फुटेज है? नहीं है। लेकिन कह रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं। तो आज पूरे देश के अंदर ऐसा वातावरण भारतीय जनता पार्टी और उससे जुड़े हुए नेता बना रहे हैं जिससे आतंक कायम हो सके, जिससे भय कायम हो सके, जिससे लोगों में डर पैदा हो और उनकी राजनीति की रोटी उस पे वो अपनी सेकते रहें। लगातार अपने एजेंडा को आगे बढ़ाने में भाजपा और संघ के लोग लगे हैं। और खुद गृह मंत्री जी ने बयान दिया था कि वो संघ के सच्चे स्वयंसेवक हैं, प्रधानमंत्री भी संघ के सच्चे स्वयंसेवक हैं। तो ना तो ये तिरंगे को मानते हैं, ना इनके अंदर कोई देशभक्ति है। पाकिस्तान के सामने घुटना टेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, चाहे वो देश की सीमाओं पर गोलीबारी का मामला हो, चाहे अभी पिछले दिनों बिना बताए निमंत्रण में पहुंचने का मामला हो, हमेशा पाकिस्तान के सामने झुकने वाली सरकार आज ऐसी बातें करती है तो शर्म आती है, हंसी आती है, मजाक लगता है।